पतौधी विधानसभा शेत्र से कॉंग्रेस प्रत्याशी सुधीर चौधरी से हमारे सहीयोगी प्रविनुष चर्मा ने खास बार चीत की है सुधीर चौधरी ने बीजेपी पर विकास के नाम पर चल करने का आरोब लगाया है उन्होंने कहा है कि पतौधी में पिछले पांस साल में कोई भी विकास का कारे नहीं हुआ है आर नाइंट की टीम पहुंची है पतौधी विधानसभा शेत्र में जहां पर इस वक्त हमारे साथ मौझूद है कांग्रेस परतियाशी सुदीर चौधरी जिन से हम जानते हैं कि किन मुद्रों के साथ सुदीर हैं में भी चुनाव होने जा रहा है जो इन लोगों ने वादे करे थे जो लोग युवाओं को इन्हों ने गुम्रा करा था उसको देखते वे हमने युवाओं के लिए रोजगार की बात करी है बेरोजगारी बत्ता की बात हम लोगों ने करी है मैलाओं को जो बस होगी उसम लोगों ने बोला है तो जो आज महंगाई इतनी ज्यादा हुई पड़ी है उसको पूरा कंट्रोल करने का काम कॉंग्रेस पार्टे करेगी सुधिर जी एक ठपा लगा हुआ पटोदी पर पिछड़े पनका के पटोदी को आज भी पिछड़ा शित्र माना जाता है विकास से कहीं दूर है जबकि भाजपादा दावाए कि उन्होंने विकास करा है तो आप किस नजर ये से देखते हैं उनके विकास को देखो आपने देखा होगा पटोदी में कॉंगरेस के समय हॉस्पिटल की बिल्डिंग बन गई थी बस्टेंड बन गया था ठीक है जी आई टी आई हमारे उचा माजरा की गोशना हो गई थी बिनोला में डिफेंस यूनिवस्टी नेचेट पे है जमीन देदी थी सेंक्श पूरेस के समय अप्रूवल देदी जमीन देदी तो कहीं न कहीं की नियत में खोट था दूसरा आप देखेंगे बस्टेंड आप जाकर देख लीजिए बस्टेंड में कोई बस नहीं चल रही है जब इनको करा करा ही बिल्डिंग मिली तो यहां पर बस दुरूस्ट करानी पचास बैड का हस्पिटल बना था आज से वो तीन साल तक ऐसी रहा सीम साब है उसका उदगाटन कर गए और बोले कि हम पचास बैड की जगे सो बैड का हस्पिटल बनाएंगे पर अभी आप चले जाएए पचास बैड के हस्पिटल में मातर स्टाफ ये समझो 20 से 25 परसें अगर आप लोगों को उसी समय पता लग जाएगा कि इन्होंने कितने करें और हमने कितने करें ये थे हमारे साथ सुजीर चोधरी जिनका साफ कहना है कि पांच साल में भाजपाने पटोधी को चला है और अगर उनकी सरकार आती है तो पटोधी के विकास को उचा योपर ले जाए जाएगा कैमर्वन दिनेश कुमार के साथ प्रवीन शर्मा आरनाई टीवी पटोधी